नमस्कार आई चा हिडोना चा या भगात तुमक सगना की ओकार अडिक मागदिस्था जे राजकी वादर्ड दा बोलेचे आमधरान सुरु केला तकला उन परद मोविन गुदिन आमजी और व स्टुडियो वितरा स्वागत तुम जे वह इन वा मखेएक गजाल सहना नातले आन कॉंग्रेस गेली इतली शुवर ने पहले स्वाथित तुँय मुल्ला वादऑर्ड आयें शुरू केलाा वादऑर्ड मखा दिस्ता कोणुच शुरू एक्टो मुनिस करपाग शेक्ना है दून ताडियों जाए पड़ता है एक तरेन जा मी मुट्टा वादऑर्ड जह शुरू जाता तु शुरू ज आ पड़त आ कॉंग्रेस मनाते हैं गया है। मोविन कुछी नहीं मना कदक कॉंग्रेस उल्ली ना। मैरी एक जब पहली अफेक्शन अशिल एक जी समकी क्लोजनेस अशिल लो तो खमी तरी गया है। कॉंग्रेस ही जे इतले और सा काम करून इतले समझवता उने उने मकदिशता अल्मोस 34 एस तितिस और सा माईज आये जे काम केलने आसा एक कॉंग्रेस ही खतीर और सिंसेली काम केलने आसा। पुन जस्वत टाइम होईता और तुका दिसुनेता कि तुझे जे काम केला तेजी ओड़क गेऊन तुका हुईतोरी एक पुष दिता अशे कुरून फुडे असपाक। तेंकेलप स invis आये वहलें तुका पर्द उरफ़पटे करताー हैंी तुका थास दिता दिल्लाति उत्रां सामाणना आणी तुका हुआ लौनिएट करता तुम्ही यह सभी परिस्तिती खतीर स्टेट यूनिटा जबाबदार दरताथ का इवन दिल लिग जबाबदार दरताथ एका दोन बाग सा अमची एक national party जाओना सा अंगाजे जाता ते जैँ आम अडिल मुन मानता डेली तेनी सरके थार्यार गलपाग जाए और डेली की ते सरके करना जाले आमी आंगास्वन तेंका शिकायत करता मुटा गंपलेन करता आणी तेजेर मांगी ते एक्षेन गेता कितले चासले उधारन दूपा शेकता तोड़ा चाम फट्टी वहीता जनना बाब दिगंबर कामद चीफ मिनिस्टर जाले तुमका तेनना याद करताम पर चादिन ना अनी लुईजीन जे अनी लीडर अहले ते हाले ऐले ऐलेक्षिन ओतोमेटिक इमांग मैनोरीटी कम्यूनिटी अज लीडर फ्रम देस्ट शाओ जाओ जाओ पाद आशिलो जाओ जाओ ना पुना एक जाप काल ली ना मन मौविन भाव अजी कातिर स्टीट उनित रिस्पोंसिबल चीफ मिनिस्टर तेना जो का योर अल्सोब्लिमिंग डळी आशिया, की आंगाश्व रहाते आम्चे ओले अल्ले अल्ले मैनीपिलेटर जे हाई कमंडा केना कर पा ना कहाई हाई कमंडा चे काना क्हान बूल्दोच से खानां तेंछे गलोन तेंचे तो नढ़ना वह जादा स्वाख्य काड कि प्रोसीजर रासता अधने का अगड़े ता चीफ मिनिस्टर उंक्या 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 गयतलोई एक्स यजड एबीसी और दूसरियां कैबिनेट मिनिस्टर गयता दल्या एपरूव वाल गयोचे पड़ता सोगल्यांची नावा एपरूव कोरून हाई कमांडा कोड़ेशन आडपा त्या आट्टा आणि नावा आट्टा ना मुझे बोले पावतो कोश किते केले सपोज दिगंबर कामद चीफ मिनिस्टर तेनना अशिले मना आँ संग दा नेक्स ने मौविन गोडी नो कैबिनेट रेंग और बाकि एक्स यजड कैबिनेट रेंग एबीसी कैबिने अशे सोग लिए नावा आजे कोण कैबिनेट रेंट रेंग मुझे एक ट्रिक खेल्ड है इवन हाई कमांडर की माजे नाव तीन तुन गाईले कैबिनेट रेंग अनि नाव स्लोली बुस्वेतास से अंट्विस्ट करून मा का डेपीट स्पीकर मुन साइड इन बुस्वे ताजी उपरान देलेक्शन जालें ताजी उपरान तुम जाल समगे जे हवीवेट भी मुन्टा रहे तु तु तैनन तरी फक्त लुईजन आनी सारदीन पुडिल लो तो सगेस पड़ ले त्या सगड़े पुट गीर गडिये सुरुवाति जाले असाद कि मौवीन डुट द्या में मौवीन बाडिये साद रहे जाले टान समगें जैना टु तो तो रहे जादार हो जाजी बाडिये अंचे इंचे लें केलो बाड़े आता तुरी शुदार खें मौन तुरी रहेए होतले जे एंट लेक्नान जालिये जे ना तु तुछ करना मान पी रूलिंग ओपोजिशन दिश्था लो रूलिंग पार्टी आसता ना कि यह कहले तैंका ठीका करपाग जाए मुन्नू पुन तेंचे नोदरे आड़ पा अनी बरे अल्ले प्रमाना ना नोदरे आड़ आड़ एसेमली नहीं दाकोई ले लोका दाकोई ले हाइकमा अन जननना अक्ये गवाए तैंनना मुट्था जगले कॉंग्रेक्स में मुट्था कि मॉविन गुटिनो इस दी राइट पसंट टु बी लिडर अपोजिशन तेंना तुम्ही मांका हिमिलेट करून पहले सांगता करता है और मांकी डिसिजिण चेंज गरता मां आया कि दे पहले सांगता है तेंनना इंपोर्टेंट तुम्हां सांगता स्वत्ता है आउं फाटलेयान सुरी मारू ना डायरेक्ट डेल्लियोस होन बाई सोन्यां गंदी सांगले एमध पटेला संगले ते उपरान मांका खुब मुईनानी यहने आपोपा दाडलो बाब राहूल पहले तेंनना तेंगा स्पश्पड जांगले पोई जनना कि तें पदा आसता मांका पर से रीडर ओप उपोजिशन एक तामड़ द्यों मेर्टा मुण मांका जाओ पान ना का हां हरे बरे एच काम कर पाँ जाओ पाँ जाओ पाँ इच्छाशी ले जोगड़ून कॉंग्र सांग भी तुम्ही जे क्यले हैं तू मुंटा कि अपने काम केली ना सोदे धंगल दोड़ी उगट ले मुणो यह क्यले लोग सबाई इलेक्शन आग तर तुम्हें उपनली स्टेंड गेतलो यह सगले कुर्तगीर दोड़ी उगड़ ले आत काई दोड़े उड़ूना वही तुम्हें अपनली स्टेंड लोग तेजर बेजा रासा ना माजे मुणने किते हैं बेजा रासा काई बरे काम केला ते आता तुका सवड़ातार के मेया चे रिजाल देता तेनना कट ले तेना ही तेन दोड़े उगड़ाते ले तोर्यास तोड़े लोग आजुनी सपने था कि एंटी इंकंबंसी मुणास ता जनना सरकारास्तो लो फूड़ारा ओटोमेटिक लोग कॉंग्रेसी बरोवर एत ले अपेक्षा दोरून आता चलता ते बाशीन चलों दी कोना कातर पाचे ते आमी कातर या माजे सरके लो कातरी ता सा मुनुन जे किमत ना दिवपा सरके स किसी स्क्राइख वर दोंग ते लो फूड़ा की बाचे णिए बाच कि काईन से मुनुन की समय ज्णा है किन वर्टोमेट जिवफा एक्ष वूड़ान का एंट जालन तो लोंऑ्य बाच विघ्प्टोमेटिक तोऍे झाट ऑड़र लेधास में सबता सेब्सट्डाइ जर्ण मıs कर सेंटेड इस माइडसी केजैश्टे science ЕH ज मेंडसेट इसा पुष कुम्यों सेंठ प्रॉब्सट्पाइवह जिए जिए देर्व्थ गरा सियनिस्ते प्रॉब्स मॉवन प्रॉब्साइड और प्रॉटॉ and the planning, systematic planning that is being done to push me out. Is it a fact that your relationship was not very sweet with Congress? It was very sour. After John Fernandez, it went from bad to worse. It was like this. Whichever observer that used to come or whichever inchaj used to come from Delhi, the Hari Prasad पहिले आसुन्दी, मगी सुदाकर रेड़ी आसुन्दी, आन्तान दिग विजाई सिंग और चल्ला कुमार, जननते मागा मेटा, श्पर्श पोडें ते संगता, अनि संगता कि दे, तुझे र खूब अन्याई जालवासा, you deserve justice, we know Congress has behaved very badly with you, आन्याई कॉन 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 ना, अन्याई काई कॉन ना, अन्याई काई कॉर्ना हम कशे दा कोईता, आन्कि माका ते, they are trying to assuage my feelings, माका मसे मल्लम लावपास होता हम कशे गाटा, एदे ओल्डे लीडर दिग्विजे सिंग कशे, डॉक्टर चल्ला कुमार, जौन फेर्नांडीस, सावियो डिसूजा तेंचे बरबुर, माझे घरागड़े आईले, कि अवा मीटिंग एटेंड कुनना हम, अनि माका convince कर पा, एदे गासपस पने सांगले, यह तुम्ही सगले मान्य करता, माका इंज़स्टिस जाला थे, एदेनना यह एदे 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 यह एदे दो, जौन आमीन सगल दाला तो, सगल राह मन सांगले, And still you don't want to open your eyes, शिज संग मीन्स, You have no road map to build a Congress for the future. Because when you are not a grassroot leader, when you have no support absolutely, you are obviously controlled by others or by succ illness. So, he is a victim of circumstances and a classic example of being a person controlled by others, because who has no… Who is controlling John Fernandes? Who is… See, John Fernandes, do not forget, came out of the blue, a name which was never heard for almost 20 years. Even if he was Rajya Sabha member, it was 20 years before that. Suddenly, out of the blue, he came. That means there are some people in the Congress, which are trying to remote control Congress with the hope… You are saying… You are saying GPCC President is remote controlled right now? GPCC Presidentship itself, the way it was given to him till today, goons are wondering, why don't you do this? Congressmen are surprised till today, why don't you do this? Who is behind this? There is… I don't want to name that… State President is remote controlled. I don't want to name those people, but there are people in the Congress who got finished in Goa politics, they became a big zero, they were defeated in Goa politics, today they have become close to the powers to be in Delhi, whether it is Sonia Gandhi or Rahul Gandhi, and they wanted to put a puppet and also control the situation in Goa, Congress situation in Goa, like puppets on a string, as far as certain people are concerned. Let me be direct. Are you hinting towards Louisian Falero? I need not take any names… But you are hinting towards Louisian Falero. I need not take any names. In the past also, it has happened in Goa, there are certain people who quietly stay in the background, they try to call the shots and do all… play all the dirty tricks. This has happened. And it is for goons to analyze. Just because Moven is saying this, don't believe. But try to analyze. Moven, are you saying, are you saying that John Fernandes is a puppet of Louisian Falero? I will not, as I said, it is not in my interest or in anybody's interest for me to take names. There are enough things pointing at a situation as to who are responsible for trying to control Congress in a manner as if they are a very strong organization, as if they are in power. Okay, let me keep that Louisian Falero's name aside. But you are saying that John Fernandes is a puppet. John Fernandes is a toothless tiger. He is a, I may say, a person who is a puppet controlled by others, who has nothing of his own. And so, how do you expect the organization to be strong? How do you expect him to respond in the right manner to any situation? Why are you not considering there are certain good efforts that John Fernandes is making to clean the party? He has taken some very harsh stance. He has taken some very disciplined stance. Why are you even ignoring those? I really do not understand when you say he has taken some harsh stance, some good stance. When you do not have, when you are recognized that you have taken a good stance. When you are able to put through the sieve good and bad people and get some good people at the helm of affairs. And project them which is done through the organization and say this is Congress. Whom does he have? He himself is a person who cannot win a panchayat election. Can you point out just one or two people whom he has projected and these are the future of the Congress? There are people like I will give only one name since you are saying because there is nobody else like who are issuing statement after statement. Like there is some fellow called Durga Das Kamath or somebody as a spokesperson. He does not want to fire himself. He makes his fires from his shoulder. Who is this so-called Durga Das Kamath? He was an employee of an ex-BJP MLA from Fatorda. He is an ex-RSS person. He is a person who was involved in some mining scam. And he was a person who was thrown out from there. And Congress picks him up and makes him like one of the main spokesperson of the Congress. So is Congress gone so bankrupt that it has to depend on people like this to express the voice of the Congress party? But John Fennard is also-